सरासर एक आरोप है जो कि इनका हर बार का यही काम होता है कि भाजपा के ऊपर आरोप लगाने, अपनी गलतियों को थोपना भाजपा के ऊपर, गलत इनकी पार्टियों के लोग करें, थोपे वो भाजपा के ऊपर, है ना। तो हमारे अच्छे कामों को देख के, हमारे देश के प्रधानमंत्री के अच्छे के कामों को देखकर इनके ही काउंसलरों ने हमें वोट की है।
बीते दिन chandigarh mayor चुनाव में इंडिया गठबंधन को करारी हार का सामना करना पड़ा और बीजेपी ने मेयर पद के लिए युवा नेता manoj sonkar को अपनी तरफ से मैदान में उतारा था। manoj sonkar को कुल 16 वोट मिले थे, जबकि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के संयुक्त उम्मीदवार कुलदीप कुमार को केवल 12 वोट मिले और उसके 8 वोट रद्द हो गए और इस आधार पर manoj sonkar को जीत मिल गई। हालांकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन ने इस जीत को अस्वीकार कर दिया और धांधली का आरोप लगाते हुए हाई कोर्ट में अपील तक कर दी। चर्चा मेयर चुनाव की हो रही है तो चलिए आपको बताते हैं बीजेपी पार्षद manoj sonkar आखिर हैं कौन और बीजेपी के लिए मेयर पद के उम्मीदवार वो कैसे बने। 39 वर्षीय manoj sonkar वैसे तो महज 7वीं पास हैं, लेकिन राजनीति में सक्रियता ने उनको इस मुकाम तक पहुंचाया है। manoj sonkar chandigarh में बीजेपी पार्षद हैं और वो अनुसूचित जाति से आने वाले भाजपा के एकमात्र मेयर उम्मीदवार थे। एक रिपोर्ट की माने तो manoj sonkar का शराब का कारोबार है। manoj sonkar के एफिडेविट के मुताबिक उसकी कुल संपत्ति करीब 19 लाख की है, जिसमें 4.5 लाख रुपए की चल संपत्ति और करीब 14 लाख की अचल संपत्ति शामिल है। इसके अलावा chandigarh के नए मेयर के पास 80 ग्राम सोना और एक स्विफ्ट कार है और एक बुलेट मोटरसाइकिल भी। chandigarh mayor manoj sonkar पर कोई भी आपराधिक मामला दर्ज नहीं है और इस मामले में वो बेदाग हैं। manoj sonkar की जीत से इंडिया गठबंधन को बड़ा झटका लगा है। लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी दलों ने इंडिया गठबंधन बनाया था, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अलग होने के बाद गठबंधन वैसे भी सदमे में था, लेकिन chandigarh में उनके मेयर प्रत्याशी की हार के बाद उन्हें एक और बड़ा झटका मिल गया। बहरहाल ताजपोशी होते ही manoj sonkar ने आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पर करारा निशाना साधा और बताया कि बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार क्यों चुना।
कोशिश करूंगा कि और भी आगे आए।
मनोज जी, जिस तरह से आज एलिगेशन लगे हैं, इल्जाम लगे हैं कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने कि धक्का हुआ हमारे साथ, उसको किस तरह से देखते हैं कि पूरा?
देखिए जी, इल्जाम तो लगाना इनका काम है, क्योंकि जहां इनकी चलती नहीं है वहां पे ये इल्जाम लगा देते हैं, है ना। हमारे प्रोजेक्टिंग ऑफिसर हमारे, उन्होंने वोटें गिनी है, सब कुछ हुआ है, बिल्कुल सामने ऑन कैमरे के सामने हुआ है, सब कुछ रिकॉर्ड आ रहा था। पर जब इनको लगा कि हमें अपनी हार बर्दाश्त नहीं हो रही है, तो इस तरीके से फिर इन्होंने वहां पर माहौल दूसरा बना दिया, फिर हमें ब्लेम करने लगे, क्योंकि हमें जीतता है देख ही नहीं पा रहे थे क्योंकि हम जीते हुए थे। बैलेट पेपर फाड़ने लगे वहां पर, जब घोषित किया गया मेयर को, वहां पर ऊपर हाथापाई शुरू कर दी। तो मतलब मैं तो नहीं चाहूंगा, मेरा मानना तो ये है कि भी इस प्रकार से जब ये एक शहर को, छोटे से शहर को नहीं चला सकते तो ये स्टेटें क्या चलाएंगे। एक
हाईकोर्ट पहुंच चुके हैं कल पिटीशन, हाईकोर्ट पहुंच चुके हैं वो कल ये सुनवाई होने की उम्मीद है इसनु लेके।
कोई बात नहीं जी, हाई कोर्ट का ही राइट था ये, हाई कोर्ट ने ही इलेक्शन करवाए थे ये, कोई बात नहीं, इसका भी हाई कोर्ट ही देखेगा।
इसको लेकर थोड़ी देर में राघव चड्ढा और पवन बंसल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और 3 बजे भगवंत मान भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं आज की सुबह।
भगवंत मान भी कर रहे हैं।
कोई बात नहीं जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कोई दिक्कत नहीं है, जहां से हम गलत है ही नहीं है, हम तो अपना जीते हैं। मैं धन्यवाद करूंगा अपनी पूरी टीम का, पूरे काउंसलरों का जिन्होंने मुझे वोटिंग किया।
जेपी नड्डा जी ने विशेष तरीके से ट्वीट करके बधाई दी आपको कि आपने इंडिया गठबंधन को हराया।
मैं अपनी पार्टी का, अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, जेपी नड्डा जी का, अमित शाह जी का, ऑल पूरी बीजेपी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा, क्योंकि एक मैं छोटा सा मामूली सा व्यक्ति था कि जिन्होंने पता नहीं कहां से मेरे अंदर कोई काम करने की क्षमता देखी, क्या देखी, मुझे एक छोटा सा उठाकर कहां बिठा दिया और सेवा का मौका करने का मुझे मौका दिया, सेवा करने का chandigarh शहर का। तो मैं तहे दिल से अपनी पूरी भाजपा का धन्यवाद करना चाहूंगा।
आपको बताएं, कांग्रेस ने अपने मेयर प्रत्याशी जसबीर सिंह बंटी का नामांकन वापस लेकर कुलदीप टीटा उर्फ कुलदीप कुमार को समर्थन देकर बीजेपी का खेल बिगाड़ने की कोशिश की थी, लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिल पाई। chandigarh mayor चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन हुआ था। आप और कांग्रेस के कुल 20 पार्षद थे। बावजूद इसके इस चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा।